Hello all beautiful ladies, welcome to my channel momskids care.
अभी अगर आपका pregnancy का नाइन मंथ्स चल रहा है, आपका ड्यू डेट आसपास है या क्रॉस कर चुका है, तो आपको क्या करना चाहिए, कब तक वेट करना चाहिए, कब जाके डॉक्टर को दिखा लेना चाहिए, कब एडमिट होना है, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वैसे तो बेबी का जो डिलीवरी होता है थर्टी नाइन वीक्स से लेके फोर्टी टू वीक्स तक होता है, तो डिफ़र करता है कौन सा बेबी कितना टाइम लेता है। तो अगर आप आपका ड्यू डेट अभी क्रॉस कर चुका है या पास्ट में है लेकिन अभी तक ड्यू आपका लेबर पेन अभी तक नहीं स्टार्ट हुआ, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप क्या करिए, एक बार डॉक्टर से चेकअप करवा लीजिए। तो लास्ट मंथ्स में क्या करते हैं डॉक्टर, फिंगर चेकअप करते हैं, उससे पता चल जाता है कि आपका सर्विक्स कितना ओपन हो रहा है और डिलीवरी आपका कब तक हो जाएगा। तो उसके बाद और उसके बाद अगर डॉक्टर आपको सब कुछ ओके बोले हैं, आपका वाटर ब्रेक भी नहीं हुआ है, ना बीपी हाई है, ना आपका सब कुछ अगर ओके है, देन आप क्या कर सकते हैं, आप ड्यू डेट का नेक्स्ट टेन डेज़ तक आप वेट कर सकते हैं लेबर पेन के लिए। तो अगर लेबर पेन आ जाए नेक्स्ट दस दिन में ड्यू डेट क्रॉस करने के बाद तो, तो बहुत अच्छी बात है, आपका नॉर्मल डिलीवरी का चांसेस बढ़ जाएगा। अगर नहीं भी आया तो आप क्या करिए, जाके एडमिट हो जाइए। और भी बहुत सारे प्रोसीजर हैं, लेबर पेन इंड्यूस भी किया जा सकता है और नहीं भी हो पाया तो वर्स्ट केस में सी सेक्शन भी हो सकता है। मेन बात यही है कि बच्चा सेफली डिलीवर होना चाहिए। तो अगर आपका लेबर पेन नहीं आ रहा है तो आपको क्या करना है, तो पहली बात तो इधर उधर का जो चीज़ खाते हैं जैसे कास्टर ऑयल पीना और बहुत ज़्यादा घी पी लेना, वो सब मत करिए। पपीता खा लेना, पाइनएप्पल खा लेना, स्पाइसी फूड, वो कुछ काम नहीं करता और वो क्या करता है ना, आपके स्टमक को अपसेट ही करेगा और कुछ नहीं। उस टाइम लूज मोशन स्टार्ट हो जाएगा, वो सब चीज़ कुछ भी मत करिए। क्या कर सकते हैं आप, स्लो वॉक करिए, स्क्वाट कर सकते हैं और वो सब चीज़ नेचुरली ही आता है जो लेबर पेन है। ऐसा कुछ भी नहीं है जो आप करके लेबर पेन स्टार्ट कर सकते हैं। हाँ, कुछ फ्रूट्स हैं जो माना जाता है कि लेबर पेन लाता है, आप उसको ट्राई कर सकते हैं जो कि सेफ़ होता है। जैसे आप एप्पल खा लिए या डेट्स दो तीन डेली खा रहे हैं दूध के साथ, तो बोलते हैं उससे नॉर्मल डिलीवरी का चांसेस बढ़ जाता है, लेकिन उससे कोई हार्मफुल नहीं होता, ना ही आपका लूज मोशन होता है। लिमिट में खाइए, दो तीन खाइए, ओके है। अगर आप खजूर खा रहे हैं, एप्पल एक डेली खाइए, वो भी अच्छा बात है। ये सब आप कर सकते हैं। इसको छोड़ के बाकी जो कास्टर ऑयल पीना, ये सब बिल्कुल भी मत करिएगा। और हाँ, आपका लेबर पेन आने तक आप सबसे ज़्यादा बेटर बात है आप वेट करिए। सो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, तो मेरे चैनल में नए आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिएगा। मेरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।